हेलो एवरीवन वेलकम टू माई चैनल लॉजिक बाल शाड़ा चलिए स्टार्ट करते हैं इविस की पेड़ागोजी के इंपोर्टेंट कोई प्वेश्चन से इसक्राम देखे सिर्फ आपके पास आज और कलकर टाइब अच्छे सी हम क्या करेंगे बिल्कुल प्रप्रेशन क करेंगे आप इस टाइम आप अच्छा रहेगा तो आज कर जो हमारा फर्स्ट कोशन बोड़ा है कि परियावरन सिक्षा के लिए उप्यूक्त कहानी विदी से कहानी विदी का जो हम व्योग कर रहे हैं उसका क्यों कर रहे हैं उससे क्या होता है कि बालकों के याददाश दी तो जल्दी अपना अंसर सोचिए क्योंकि इसका मेन उदिश ही होता है कि बालकों को जो वास्तफिक दुनिया जिसमें रहती है उसके साथ रूबरू कराना जो भी हमारे पडियावरण में हो रहा है उनके बारे में जानने के लिए हमें उनमें जागरुपता पैदा करनी होती और सबसे अच्छा मात्यम क्या होता है बच्चों को कहानी विदी से क्योंकि कहानी में क्याता है बच्चों को इंटरस्ट भी आता है वो बहुत साथा इंटरस्ट लेते हैं कहानी सुनने में और अब कहानी सुनने के मात्यम से ही उन्हें पडियावरण के बारे में जानकार बिल्कुर सही होगा सेकिंड हमारे पास क्वेशन है पर्यावरण अध्यन की पाठे पुस्तक में पहिलिया शामिल करने का निम्ल में लिखित में से कौन सा उद्देश्य नहीं है जो मों पहिलिया आपको बीच वीच वीच चैप्टरस में लिखने को दिखने को मेल जाती है इन में से थी कि कौन सा नहीं है बताना मतलब तीन सही होंगे और एकिसमें सी गलत होगा तो फर्स्ट हमारा जो ऑप्षिन है वो है स्रजनात्मक चिंतन की योगिता उस्सुकता का विकास करना सेगिन है बच्चों में आलोशनात्मक चिंतन शक्ती विकसित करना थाड़ है बच्चों में तरकना शक्ती का विकास करना है फोर्त है बच्चों के मतलब ब्रहमित और उन्हें इस ब्रहम का आनंद उठानी देना तो कौन सा उदेश्य नहीं होगा तो बिल्कुल ऑप्षिन से समझ नहीं होगे तो पहेलियों से क्या होता है कि बालक जो है वो सोचते है तो उनमें चिंतन करने की शमता विकास होती है उनमें जतना जादा को सोचेंगे उस चीज़ के बारे में उतना उनका जो तिंकिंग इसके लब वो डेवलप भी होगी तरक करने के शब्ती भी डेवलप होगी इसका मतलब फर्स्ट सेकेंड और त्री ये तीनों तो करेक्ट होगा इसके बाद बढ़ते हैं अपने थार्ट क्वेशन की तरफ निम्न लिखित में से किन पश्यों में देखने और सुनने की शमता सबसे अधिक होती है चीते बाच डॉल्फिन या फिर गिद तो ऐसे कौन से पश्यों है जिनमें सुनने की और देखने की ठीक है गुना बहतर देख सकता है तो इसलिए हम इसमें क्या लगा के आएंगे फर्स्ट वाल ऑप्शन बिल्गुल सही लगा के आएंगे इसके बाद बढ़ते हैं फोट क्वेशन की तरफ पोट क्वेशन में बोले कि कख्षा में डैश गतिविदी से चातरों में तर्ग शक्ती बढ़ती है तता विश्यों को तर्ग की कसोटी पर परकने की कोशलता बढ़ती है तो ऐसी कौन सी गतिविदी है निर्देशन प्रशन पूछना चार्ट निर्मार या फिर वाद तो ऐसी कौन सी के बेदी जिसमें सोचने की शक्ते बढ़ते जिसमें जादा स्यादा वह तर्ग कर सकती हुआ कि तो देखिे कौन सा ओप्षिन ओगा जलदी सोचे इसका अंसर देखे नुर्देशन में तो चातर नहीं देता पहली बाद। निर्देशन में तो फ़िक्षक उन्हें निर्देश देता है चातर उसको पालन करती है। प्रशन पूछने हम पिशने बसा में इतनी जाद हां हम आपने तरक शक्ति का उपयोग वहां नहीं करते हैं चार्ट निर्मान में भी नहीं किया चाता वर जो वाद-विवाद प्रत्यों किता होती है जब वाद-विवाद competition भी कराये चाते हैं इसे प्रत्यों करेंगे फिर कोई उसके विवक्ष में बोलेगा तो क्या होगे एक दूसरे की चीजों को न सब ऐसे इस तरीकों को अपने आपको बताएंगे जितने ज़ादा आप उस टॉपिक के बारे में सब बारत में पाई जाने वाला वह जानवर जो पहले तो प्रचूर मातरा में था पर अब विलुप्त की कगार पर आ गए विलुप्ती का मतलब है कि अब वो अब आपको देखने को बिल्कुल मिलेगा ही नहीं है ऐसा परचू का नाम बताना है तो जल्दी सोचे क्या इसके लिए हम आंसे लगा के आएंगे हमके ऐसा कौन सा परचू है तो देखे जो इसका आंसर हैगा वो हमारा थर्ड वारा आंसर सही होगा एशियाई चीता जो एशियाई चीता है ना वो अब विलुप्ती की कगार पर आ गया है यह विलुप्ती का मतलब होता है पौधे भी विलुप्ती की कगार पाते तो पौध्यों जंतों की ऐसी अब जो है हमारा एशियाई चीता है वो पहले तो बहुत जादा मिलता था लेकिन उनका शिकार होता गया तो इसलिए वो विलुप्ति के कगार पर आगे तो इसके थार्ड वाल उप्शन इसके लिए बिलकुल सही होगा इसके बाद हमारे पास दिक्स कोईशन है कि अंकित के विध्याले में एक विग्यान प्रदरषणी का आयोजन किया गया है इसका आयोजन एक उद्देशे की साथ किया गया था आपके विचार सि अदितिक का नाम प्रसिद्द करना सेकिंड है अभिभाबो को संतुस्ट करना धर्ड है विविंवेवसाय के लिए विद्यार्टि तो निवी असके लिए फिर ना कि बालकों में हम इसके लिए क्या हम हमारे साथ से तो जो प्रदश्णी लगाई चाते है प्रदश्णी का मतलब क्या है बहुत सारे कितना अपने तरब से प्रियास किया है, सोच के किया है, कितना उन्होंने अपने कौशलोगा यूद किया है, तो सभी चीज़ को मिला के हम इस परेक्षा करेक्षा रहेगा, तो देखे हमारे पास तो 7th question है, उसमें हम से बोला गया है कि एकल परिवारों की अपेक्षा, तो क्या होता है कि मावा, पुते, उनके बच्ची होते है, तो ऐसा क्यों होता है कि सभी परिवारों में कारेबार जो लोगों पर कारे का बाहर होता है, option है कारियों का बढ़ जाना कारेभार का second है कारियों को कुशलता पूर्वा करना third है कारियों को व्यवस्ति स्वरूप और fourth है कर्तव्य की उचित जानकारी तो किस वज़े से कारेभार जो है वो घड़ जाता है इसके लिए क्या option आपको बिल्कुल सही लग रहा है तो दीखे सैंक तो परिवार में कहोता है कि बहुत सारे लोग होते है तो क्या होता है न सब में हम कारेभार का बटवार हो जाता है सब अपने हिसाब से कारे कर लेते है तो इसने सैंक्त परवार में जो होता है कारेभार कम होता है तो option क्या लगा के आएंगे सही पैचाना सभी ने option फर्स्ट वाला इसमें लगा के आएंगे इसके बाद बढ़ते हैं 8 question के तरफ जिसमें हम से बोला है कि प्रत्वी पर क्या है प्रत्वी पर कितने प्रतिशत ताजा जल जीलो नदियो नालो तता पोखरों के रूप में है तो हमाई पस इसमें option है 0.36% 0.2, sorry 22.4% 72.2% या 80% तो कितना प्रतिशत जल जो है वो जीलो नदियो और पोखरों में ताजा जल है जल तो हमारे प्रत्वी पर जो है वो 70 तो 72% जल है मन हमें हमें बताना है कि कितना प्रत्वी जल ताजा जल है जो पीने योगी होता है ऐसा जल तो कितने प्रत्वी पर जो ताजा जल है यह बताना है जिसकी मात्रा कितनी है 0.36% तो इसका जो आंसर होगा वो फर्स्ट वाला होगा जिसमें दिया है हमें 0.36% तो आंसर फर्स्ट वाला लगा के आएंगी इसके बाद हमारे पास 9th question है कि जल की अस्ताई काटोरता को किस प्रकार से दूर किया जा सकता है फर्स्ट option है क्लोराइट वे केल्शियन तो था मैगनीशियम के सलफेट डाल कर सेकिन है केल्शियम और मैगनीशियम के बाइकार्बोनेट डाल कर थर्ड है अफसादन दुआरा और फोर्ट है उबाल कर तो जल में जो अस्ताई काटोरता पाई जाती है उसको किस प्रकार से दूर किया जाता है हमें यह option बताना है तो science का अच्छा कूश्यन है यह तो क्या इसके answer लगाएंगे जल में जो अस्ताई काटोरता का कारण होता है वो केल्शियम और मैंगनीशियम के वतल है तो जो जल में जो बिलकुल कररेक्ट हो आई यह सभी ने 4 लगा होगा च्छे ने कमें लिक 자 में से कौन सा खाद देखटक मानव शरीद वारा पचाया वह अफशोशित नहीं किया जा सकता फर्स्ट है वसा, प्रोटीन, सुक्रोज और सेलिलोज तो कौन सा ऐसा खाद देखटक है जो मानव का शरीद उससे क्या कर सकता है अफ्षोषित नहीं कर सकता, ग्रेहन नहीं कर सकता तो देखिए, इसका जो option होगा, वो cellulose होगा पहले तो option जानते है, cellulose सही होगा क्यों? इसमें cellulose है, देखिए, cellulose जो होता है वो होता है, एक जड़िल k goodies होता है, cellulose जो glucose सी मिलके बना होता है किसी बना होता है याद रखिएगा cellulose जो होता है वो glucose के अड़ों सी मिलकर बना होता है और इसने मानफ की शरीव तोरा पचाया नहीं चासबता क्योंकि जो cellulose को पचाने वाले enzyme होते है जिने हम cellulose कहते हैं क्या कहते हैं मैं आपको बता दीती हूँ जो एक enzyme होते हैं जिने हम क्या कहते हैं cellulose कहते हैं वो मानफ की शरीव में नहीं पाए जाते हैं तो कि जो भी आपके बस protein होगा जो भी उसको पचाने के लिए enzyme तो होनी चेन आपकी body में तो जो cellulose को 10 questions आएप आपको अच्छे लगोंगे ऐसे ही हमारा एक दिन और जल्दी से हम करते रहेंगे तो देखते रहेगा वीडियो को और like share subscribe जरूर करेगा thank you